Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे vegetable pulao. इसकी रेसिपी बहुत ही सिंपल है और आसान सी रेसिपी के साथ बहुत ही बढ़िया pulao बनकर तैयार होती है। अक्सर बच्चे सब्जियां नहीं खाते, लेकिन जब इस तरह से आप उनको सब्जियों की pulao बनाकर देंगे तो वो बहुत ही शौक से खाएंगे। और बहुत ही आसान रेसिपी है इसकी। आप इसे बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में बनाकर भी दे सकते हैं। हेल्दी होने के साथ साथ ही इसकी रेसिपी बहुत ही सिंपल है। तो चलिए इस मज़ेदार सी pulao की रेसिपी देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम एक पैन में चार से पाँच टेबलस्पून तेल गरम कर लेंगे। तेल के गरम होते ही हमें इसमें डाल देनी है सात से आठ काली मिर्च। इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ी इलायची और दो छोटी इलायची और हाफ़ टी स्पून जीरा डाल के जीरे को तेल में चटकने देंगे। तो जैसे ही सारे मसाले तेल में थोड़े से सोटे हो जाएंगे तब हम इसमें डाल देंगे प्याज। तो हमने यहाँ पर आधा कप जितनी प्याज ली है और प्याज को स्लाइसिस में काट लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और प्याज को थोड़ा सॉफ्ट होने तक फ्राई करेंगे। तो जैसे ही प्याज थोड़ी सॉफ्ट होने लगेगी तब हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च, अदरक और लहसुन। तो हमने चार से पाँच हरी मिर्च को सेंटर में से काट लिया है। इसी के साथ एक इंच के अदरक के टुकड़े को छील कर हमने जूलियन काट लिया है और तीन से चार लहसुन की कलियों को भी हमने थोड़ा लंबा ही काटा है। और अभी हमें प्याज को तब तक फ्राई करना है जब तक कि इसका कलर लाइट गोल्डन ना हो जाए। तो जैसे ही प्याज का कलर लाइट गोल्डन होने लगेगा हम इसमें वेजिस ऐड कर देंगे। तो हमने यहाँ पर एक कप जितने आलू लिए हैं और इसी के साथ हमने आधा कप गाजर और आधा कप फ्रेंच बीन्स ली है। और इन सब्जियों को हम हाई फ्लेम पर सिर्फ एक से डेढ़ मिनट के लिए फ्राई करेंगे। तो सब्जियों को फ्राई करते वक्त हमें इसमें नमक भी डाल देना है। तो सब्जियों के हिसाब से अभी हमने इसमें एक टीस्पून नमक डालकर अच्छे से मिला लिया। अगर आप चाहते हैं कि pulao में सब्जियों का जो कलर है वो बिल्कुल बरकरार रहे तो यहाँ पर एक बात का ध्यान रखेंगे कि सब्जियों को हम ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। तो सब्जियों को फ्राई करते हुए सिर्फ एक से डेढ़ मिनट हुई है। वैसे हमने यहाँ पर सिर्फ चार से पाँच छोटी हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है। अगर आप pulao को थोड़ा ज़्यादा स्पाइसी रखना चाहते हैं तो हरी मिर्च की क्वांटिटी थोड़ी बढ़ा सकते हैं। तो बस सब्जियों को हम इतना ही फ्राई करेंगे और इस स्टेज पर हम इसमें pulao के लिए पानी डालेंगे। तो जितने हमने चावल लिए हैं उसकी डबल क्वांटिटी में हमें यहाँ पर पानी ऐड करना है। तो हमने दो कप चावल लिए हैं तो हमने चार कप पानी इसमें डाल दिया और पानी में एक उबाल आने देंगे।
तो जैसे ही पानी में उबाल आने लगेगा तब हम इसमें डाल देंगे चावल। तो हमने 2 कप बासमती चावल को पानी से अच्छी तरह धोकर आधे घंटे के लिए भिगो दिया था। अगर आप चाहते हैं कि pulao बिल्कुल परफेक्ट बने और आपके चावल लंबे हो और बिल्कुल खिले हुए, तो चावल को आधे घंटे के लिए तो भिगो ही दीजिएगा। और इसी के साथ हमें इसमें डाल देने हैं मटर। तो मटर हम इस स्टेज पर डालेंगे। तो हमने सिर्फ आधा कप जितने फ्रेश मटर इसमें ऐड किए हैं। और अब हमें इसमें चावल के लिए नमक डाल देना है। तो पहले हमने जो नमक डाला था वो सब्जियों के लिए था और चावल के हिसाब से हमने इसमें 1 टीस्पून नमक और डाल दिया। तो इसे एक बार चला लेंगे और हाई फ्लेम पर इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि चावल का पानी सूखने ना लगे। तो इस तरह से पानी और चावल का एक लेवल बन जाए, यानी कि चावल का पानी सूखने लगे तब तक ही हमें इसे हाई फ्लेम पर पकाना है। और इसे एक बार चला लेंगे और अब हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और इसे कवर करके लो फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक कि चावल पूरी तरह कुक ना हो जाए। तो हमने इसे लो फ्लेम पर 20 मिनट के लिए पका लिया है और इसी के साथ हमारी pulao बनकर बिल्कुल तैयार है। लेकिन अभी हम इसे सर्व नहीं करेंगे। गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे फिर से कवर करके 5 से 10 मिनट के लिए ऐसे ही रहने देंगे। ये देखिए कितनी परफेक्ट हमारी vegetable pulao बनकर तैयार हुई है। चावल का एक एक दाना खिला हुआ है और हमने जो सब्जियां डाली है उन सब्जियों का रंग भी बिल्कुल बरकरार है। तो इस तरह से कुछ ट्रिक्स और टिप्स को फॉलो करते हुए आप जब इस pulao की रेसिपी को ट्राई करेंगे तो आपकी pulao भी इसी तरह बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।